नमस्ते दोस्तों सिये सद्बी सिंग यूट्यू चैनल पे आपका स्वागत है दोस्तों पैन को अधार से लिंक करने के लाज ये 30 जून 2023 थी तो जो व्यक्ति से लिंक नहीं कर पाई है उनके लिए नई अबडेट income day department के दोरा जारी की गई है दोस्तों income day department की नोर्ज में आया है कि बहुँछ से taxpayer ने चलाम जो पे कर दिया था PAN को अधार से लिंक करने के लिए लेकिन उनका जो चलान था वो डाउनलोड नहीं हो रहा था दोस्तों इस केस में इंकमडरी डिपार्टमेंट के दोरा कहा गया है कि आप चलान की पेमेंट का स्टेटर चेक कर सकते हैं इपेटेक्स में लोगिन करने के बाद यदि आपकी पेमेंट सक्सेस्फुल हो जाती है तो उस केस में आप अपने पेमेंट को अधार से लिंक कर सकते हैं तो यहाँ पे आपको चलान था को डाउनलोड करने की जरूरत नहीं है पैन को धार से link करने के लिए तो जैसे ही आपकी payment successful हो जाती है उस case में email आपको भेजी जाती है जिसमें के जो चलान की copy वो भी attach होती है तो जहांपे के fees payment और consent जो है already receive होगी है income tax department को लेकिन उनकी linking नहीं हुई है 30 जून 2023 तक उन्हें भी consider किया जाएगा income tax department के दौरा दोस्तों जो व्यक्ति अपने pen को धार से link नहीं कर पाए है उन case में जो pen number है वो in operative हो जाएगा इस case में वो late fees को pay करके अपने pen को operative कर सकते हैं लेकिन इसके लिए 30 days का time जो है वो लगेगा इसके अलावा यदि आपका pen in operative बन जाता है तो उस case में आपको income tax department के दौरा refund नह से ले हो जाता है तो इस case में आपको को interest नहीं मिलेगा यदि आपका pen in operative हो जाता है तो जिस दिन से pen आपका in operative हो जाता है और जब वो operative होगा उस दिन तक का आपको interest नहीं मिलेगा इसके अलावा income tax में higher rate से TDS काटा जाएगा या फी जो TCS हो क्लट किया जाएगा यानि क आप insure कीजिए कि आप जल्द से जल्द अपने pen को अधार से link कर लें उमीद करते हैं आपके लिए हैं news useful होगी कि पर लाइक करें और शेयर करें ताकि सभी लोगों तके जानकारी पहुंच पाए और वो income tax की compliance कर पाए और वो इंकम टेक्स की compliance कर पाए और इस चैनल को subscribe करे जीए taxil at the gmail.com पर आप हमें telegram app csf basing taxil पर जोइन कर सकते हैं थाके आप GST और income tax के regular update अपने mobile पर ही प्राप्त कर सकें